हेलो एवरीवन, SK DESIGNER में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम suit ki fitting बताएंगे। बहुत लोग को परफेक्ट फिटिंग करने नहीं आता है सूट, तो आज हम उनके लिए वीडियो बनाए हैं। और कटिंग तो बहुत हम डाले थे, तो बहुत लोग बोल रहे हैं कि इसका स्टिचिंग समझाइए हमें, तो आज के इस वीडियो में हम उनको स्टिचिंग समझाएंगे, फिटिंग करना। तो ये देख लीजिए, हम पीछे वाला पार्ट ले लिए हैं। ये देखिए, इस तरह से हम फैला के आपको दिखा दिए। अब इसके ऊपर हमें आगे वाला पार्ट रख लेना है। ये देख लीजिए, पहले हम आपको दिखा देते हैं, उसके बाद ये वाला पार्ट आगे रखना है शोल्डर जॉइंट करने के लिए। तो देख लीजिए, पीछे वाला पार्ट नीचे है और आगे वाला पार्ट इस तरह से फैला लेना है और अच्छी तरीके से यहाँ पर सेट करके शोल्डर जॉइंट कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से आधा इंच पे कपड़े को पकड़ लेना है और यहाँ से डबल सिलाई लगा लेना है मजबूती के लिए। एक तरफ से ज्वाइंट हो चुका है, दूसरी तरफ से सेम इसी तरीके से शोल्डर ज्वाइंट कर लेना है और डबल यहाँ पर भी सिलाई लगा लेना है। तो सिलाई लग चुका है, धागे को कटिंग कर देना है। तब देख लीजिए, इस तरह से शोल्डर ज्वाइंट हो चुका है। अब यहाँ पर हम बाजू ज्वाइंट करेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए, हम बाजू ले लिए और आगे वाले पार्ट में इस तरीके से हम कट लगा लिए हैं और यहाँ से कटिंग करके निकाल देंगे आधा इंच कपड़े। ये देख लीजिए, इस तरीके से हम आगे वाले पार्ट में छटिंग कर दिए हैं। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से जहाँ से हम कट लगाए वहां से कट मिला के यहाँ पर सिलाई लगा लेना है आधे इंच दूरी पे। तो यहाँ पर देख लीजिए, एक तरफ से सिलाई लग चुका है, बाजू पे डबल सिलाई लगा लेना है मजबूती के लिए। तो सेम इसी तरीके से इस तरफ भी ज्वाइंट कर लेना है बाजू को। तो यहाँ पर एक तरफ से यहाँ पर भी हो गया, एक तरफ से और कर लेना है, सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है और बाजू कंप्लीट ज्वाइंट हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब हम इस तरफ भी बाजू ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ पर आगे वाला पार्ट में इसमें भी कटिंग कर देना है आधा इंच कपड़ा। अब इसके ऊपर अच्छी तरीके से सेट कर लेना है कट से मिला के और यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। सेम उसी तरीके से ए वाला बाजू भी हम ज्वाइंट कर लेंगे डबल सिलाई लगा के। तो फ्रेंड्स, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताना कि आपको समझ में नहीं आ रहा, तो हम जरूर आपको जवाब देंगे कि आपको क्या समझ में नहीं आ रहा है।
तो यहाँ पर देख लीजिए एक तरफ से लग चुका है सिलाई, दूसरी तरफ से भी सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है और इस वाले पार्ट में भी बाजू ज्वाइंट हो चुका है, बहुत ही खूबसूरत। तो दोनों पार्ट ज्वाइंट हो चुका है बाजू का। अब हम नाप ले लिए हैं जो पुराना नाप है कस्टमर का। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से फैला लेना है पहले आपको। पहले यहाँ से हम बाजू ले लेते हैं कि बाजू का मोहड़ी कितना है। तो बाजू का मोहड़ी है चार इंच। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, नहीं पेन नहीं चल रहा है फ्रेंड्स, तो इसलिए हम नहीं लिख पाए हैं, सीधा हम कपड़े पाते हैं। तो यहाँ पर जो हम फिटिंग करेंगे वहां पर नाप ले लेते हैं। बाजू का आधा इंच हम थोड़ा सा ज्यादा ले रहे हैं। अभी इसके बाद हम एक सिलाई और लगा लेंगे तो आ जाएगा एकदम बराबर। अब आएंगे हम सीने का नाप लेते हैं। ये देख लीजिए चेस्ट का, ये यहाँ से जहां से हम शोल्डर आर्मोल है वहां से हमें लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए आ गया है अठारह इंच। अब इसमें भी हम अठारह इंच पे लगाएंगे। तो यहाँ पर पहले एक पेन चला लेना है बीच में। अब यहाँ से नौ इंच इस तरफ से ले लेंगे, नौ इंच इस तरफ से। तो यहाँ पर देख लीजिए अठारह का आधा है नौ इंच। तो यहाँ पर हमें नौ इंच पे निशान लगा लेना है चेस्ट पे। और सेम इसी तरीके से इस तरफ भी हमें नौ इंच पे ले लेना है निशान लगा के। तो यहाँ पर निशान लग चुका है, ये देख लीजिए अठारह इंच आ चुका है। तो अब वहां आते हैं हम कमर पे, जहाँ पे हम चौक बैठाते हैं। तो कपड़े को अच्छी तरीके से फैला लेना है पुराने वाले कपड़े को। अब यहाँ से लेके यहाँ तक मिलाना है आपको। तो आ गया यहाँ पर सोलह इंच, देख लीजिए सोलह इंच। तो यहाँ पर हमें सोलह इंच पे निशान लगाना है, ये देख लीजिए इस तरीके से। यहाँ से भी तीन इंच पे निशान लगा लेना है। अभी देखते हैं यहाँ पर तीन इंच पे निशान लगा लेना है, साढ़े तीन इंच पे। इस तरफ से भी साढ़े तीन इंच पे निशान लगा लेना है। अब यहाँ पर नाप ले लेते हैं बचा कितना। तो यहाँ पर देख लीजिए टोटल बचा है सोलह इंच, जितना हमें चाहिए। अब यहाँ से इस तरह से मिला लेना है। अब यहाँ पर देख लीजिए अब ये वाले भाई बाजू का निशान हम इस तरह से मिला लेंगे। तो सेम इसी तरीके से इस तरफ हम इस तरह से रख लेंगे और यहाँ पर भी हम हाथ से ऐसे ऐसे कर लेंगे तो इस तरफ भी लग जाएगा हल्का हल्का। तो उसके बाद हम लगा लेंगे।
तो यहाँ पर देख लीजिए ये वाले हम पार्ट नहीं लगाए थे, तो यहाँ पर हम इस तरीके से लगा लेंगे और यहाँ पर इस तरीके से मिलाते हुए निशान लगा लेंगे। जैसे लगा था बस हल्का निशान को गाढ़ा कर लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है और इस तरफ भी लग चुका है। देख लीजिए दोनों तरफ से लग चुका है निशान। अब केवल इस पे सिलाई लगा लेना है फिटिंग के लिए। तो यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके जहां से निशान लगाए वहां से हमें सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है, एक सिलाई और लगा लेना है, ये देख लीजिए। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स, एक तरफ का फिटिंग हो चुका है। सेम इसी तरीके से इस तरफ भी हमें फिटिंग कर लेना है। एक बाजू की तरफ से फिटिंग होता है, एक नीचे से चौक की तरफ से फिटिंग होता है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए इस एक तरफ से फिटिंग हो चुका है। सेम इसी तरीके से दूसरी भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए फिटिंग हो चुका है। आपको समझ में आया तो कमेंट करके जरूर बताना, अगर समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके ये भी बताना कि आपको समझ में नहीं आ रहा है। तो देख लीजिए दोनों तरफ से फिटिंग हो चुका है और एक्स्ट्रा कपड़े को हम कटिंग करके निकाल देंगे और हम दो इंच एक्स्ट्रा बचा के रख देंगे, क्योंकि मोटी या पतली हो जाए तो उसके लिए रहेगा कि अगर कपड़ा रहेगा तो वहां पर आप सिलाई लगा के और पहला वाला सिलाई खोल सकते हैं, इसलिए हम दो इंच कपड़े छोड़ दिए हैं। और यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेना है, इससे देखने में बहुत खूबसूरत लगता है फिटिंग। तो यहाँ पर देख लीजिए कट लग चुका है। सेम इसी तरीके से इस तरफ भी हमें कट लगा लेना है एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके, ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर भी छोटे छोटे कट लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए दोनों तरफ से फिटिंग हो चुका है परफेक्ट। तो फ्रेंड्स अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.